हेलो, हाँ जी, हो गया। हाँ जी, सभी को नमस्कार। नमस्कार, हो गया, चलें। सबसे पहले ये सर्वे कर लें पहले हम सभी, तो हम में से कितने लोग ये चाहते हैं कि समझने की प्रक्रिया को हमको आगे बढ़ाना है? सभी चाहते हैं, ठीक है। अभी ऐसा करें, एक ग्रुप में एक माइक ले लें और कोई एक व्यक्ति ग्रुप की तरफ से ये बताए कि आपके ग्रुप में क्या चर्चा हुई और क्या फाइनल व्यू आ रहा है, क्या सोच रहे हो आप, आगे कैसे चलें। हाँ जी,
नमस्ते सभी को, खुशबू अहमदाबाद से। अ, तो सर हमारे यहाँ अभी ग्रुप में जो चर्चा हुई तो उसमें से सबने ऐसा भी बोला कि थोड़ा ऐसा भी होना चाहिए, मतलब अ, कि जैसे एक लोगों को लगा कि मैरिज पे थोड़ा कम बातचीत हुई, ऐसा उनको लगा। अ, तो फिर हमने उसको तो बताया, और अदर जो था वो थोड़ा ज़्यादा आ गया, मतलब ऑल एस्पेक्ट थे वो, ठीक है। तो उनको लगा कि वो एक दो लोगों को ही लगा, सभी को नहीं लगा कि ये, ये थोड़ा ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए और फिर थोड़ा बेटर प्लान करना आ, करते तो अच्छा होता, ऐसा उनको लगा था। भैया आप थोड़ा ज़्यादा बताना, ठीक है। कंटेंट तो सबको अच्छा लगा और सबकी यही इच्छा है कि हाँ आगे ये, ये जैसे बैचलर कोर्स है, जैसे धवल भाई ने बोला कि ये बैचलर है तो इसका एक मास्टर कोर्स जैसा होता है, तो मतलब सेवन डेज का जो हम करते हैं शिविर, तो उसमें मैरिज पे ज़्यादा बातचीत हो, तो ऐसा एक मतलब वर्कशॉप या शिविर हो। फिर ऐसी भी बात हुई कि ओनली कपल्स नहीं, पूरा परिवार अगर साथ में आए, ऐसा अगर हमारा हो कोई वर्कशॉप और शिविर तो अच्छा। हाँ, और हाँ एक और भी बात आई कि यहाँ पे अगर कपल्स है अभी, तो ये जो आ, हमने जो कंटेंट में जो भी किया उस उसमें अगर थोड़ी एक्टिविटीज़ अगर हम डाल के करें तो जो रिलेशंस है उसको बेहतर अच्छी तरह से समझ सकते हैं, ऐसा भी एक सजेशन आया है। हाँ, और कुछ रह गया हो तो?
देखिए एक मिनट, जो आपकी शेयरिंग आई है ना, मैं उस पर ये शेयर करना चाहता हूँ कि बेसिकली शादी कहाँ आएगी? परिवार में। उसके पहले शादी हो नहीं पाएगी। तो पहले मानव के बारे हमारी क्लैरिटी बन जाए तो हम शादी पे बहुत गहराई से बातचीत कर सकें। जैसे शादी पे बातचीत होने के लिए बेसिकली जब दूसरा जो शिविर में ये आए पहले वर्कशॉप में शादी आ ही नहीं पाती है, क्योंकि मानव को लेके जो कंटेंट कवर होने की ज़रूरत है, जब तक मानव के बारे में, क्योंकि आज जो शादी जिसकी हो रही है वो भी मानव है और जिससे हो रही है वो भी मानव है, और मानव पे क्लैरिटी नहीं होगी तो शादी पे बातचीत हो नहीं सकती। तो मानव पे क्लैरिटी बनने के लिए पहला शिविर चला जाता है। तो सही अर्थों में जिसको हम अध्ययन बिंदु बोल रहे हैं, सेकंड लेवल बोल रहे हैं, वहां जाके हम परिवार पे बात कर पाते हैं, है ना। तो तब वो बहुत फैल के हो बात हो पाती है, तब वो आपको सेटिस्फेक्शन आ जाएगा कि हाँ जिस काम के लिए। तो ये थोड़ा सा, क्योंकि अभी तक हमारी बहुत छोटे वर्कशॉप में बहुत उस तरह की हैबिट है कि रेडीमेड एग्जाम्पल्स, कुछ डिस्कशंस और बात पूरी हो गई, प्रैक्टिस में आएगा नहीं वो। तो यहाँ जिस तरह की बातचीत है कि एक बार बेस, जैसे आप कोई भी क्वेश्चन पूछते हो तो मैं ये बोलता हूँ कि बेस क्रिएट हो जाए, आंसर आपके अंदर से इवॉल्व हो तो प्रैक्टिसेबल है, मेरा बोला हुआ आंसर प्रैक्टिसेबल नहीं होगा। तो इसलिए वो आप इतनी जल्दी अपेक्षा ना करें। मैं कर सकता था, मैं चाहता तो उसको कर सकता था, लेकिन उससे निकलेगा नहीं। ये ये रिलेशन इतना ईजी नहीं है कि मैंने कुछ बोल दिया और निकल आएगा। जब तक वो आपके अंदर से इवॉल्व नहीं होगा तो वहां पहुंचने के लिए हमको कोई एक लेवल तक अचीव कर, लेवल वन टू तक जाना पड़ेगा, तब वो बात पूरी हो पाएगी। तो बात आपकी ठीक है, अपेक्षा आपकी ठीक है। हाँ जी,
ग्रुप में भैया एक बात ये भी आई थी कि जिन लोगों ने पहले शिविर कर लिया है, जो समझ लिया है, उसके बाद वो समझने के बाद में शादी पे स्पेशलाइज्ड अलग से बात हो, पहले ये समझ ही जाए जीवन विद्या परिचय शिविर करने के बाद में अगर ये बात हो, तो जैसे बीए कर लिया तो उसके बाद एमए की बात हो, तो वो ज़्यादा बेटर होगा।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, बढ़िया।
अ, और भी और एक बात भी है कि अभी जो शादी का जो है उसमें और ज़्यादा खुलने खोलना है उन।
हाँ, मैंने वो कहा ना, परिवार से कम में वो नहीं खुलेगा, उसका जब तक बेस क्रिएट नहीं हो रहा है तब तक उसको खोल नहीं सकते।
हाँ। हाँ। हम्म, और वो भी एक आया है कि पर्सनल इश्यूज है जो, वो भी उसके ऊपर भी ज़्यादा डिस्कशन मतलब करनी है।
नहीं होगा, अभी नहीं होगा।
हम्म।
वही मैंने कहा कि जब तक मानव की क्लैरिटी पूरी हो जाए तब डिस्कशन करें। अभी आप कुछ कहोगे, मैं कुछ कहूंगा, कम्युनिकेट ही नहीं होगा।
हाँ, बाकी तो ऑल सारे मतलब रेडी है आगे, मतलब थोड़े ज़्यादा दिन के लिए हो तो।
हम्म, तो आपकी तरफ से विशेष रूप से बात आई कि दोनों की फैमिली, हस्बैंड और वाइफ दोनों की तरफ से वाली फैमिली यदि इन्वॉल्व होती हैं तो हम बेहतर स्थिति में होंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
बहुत बढ़िया।
हाँ सर, ठीक। एग्जाम्पल।
देखिए, अच्छी बात यह है कि ये संयोग रहा, ये हम तीसरी बार Gujarat में स्पेल शुरू किए। पहला स्पेल रहा 2012-13, दूसरा स्पेल रहा 2016, 17, 18 और ये तीसरा स्पेल शुरू हुआ। ये तीसरा स्पेल जो शुरू हुआ राधे उपवन में, वो है प्रजापति जी के यहाँ से, उनकी शादी थी ना, दिनेश भाई प्रजापति, उनकी फैमिली में शादी थी। और नॉर्मली ऐसा था कि शादी के पहले भागवत लोग करवाते थे और कुछ आयोजन धार्मिक कराते। बोले यार बहुत हो गया, भागवत जीवन विद्या शिविर करेंगे। तो दोनों तरफ की फैमिलीज के वाले लोगों के साथ में तो और भी लोगों को बुला लिया और करीब सौ डेढ़ सौ लोगों का हमने एक बड़ा शिविर किया और वो शिविर से शुरुआत हो गई, कारवां अभी तक आ गए। तो संयोग ऐसा भी रहा है कि ये तीसरी बार का स्पेल एक शादी से ही शुरू हुआ है। हाँ जी,
हमारे ग्रुप में ये कंक्लूड हुआ कि ये तीन दिन का जो वर्कशॉप था Happy Marrige वो सक्सेसफुल है और ऐसा कंटिन्यू होना चाहिए। जैसे करके काफ़ी लोगों की कुछ इच्छाएं थी जो रह गई है, अपने पार्टनर को नहीं ले आ, ले पाए हैं, वो उनको ला, लाना चाहते थे। और एक क्वेश्चन हमारे ग्रुप में से हो रहा है कि हम जैसे आपने बताया था कि बच्चों को स्कूल स्कूलिंग घर पे ही दे सकते हैं, तो ये कितने साल तक दे सकते हैं और वो किस तरह से हमें बच्चों को घर पे देना चाहिए, जो नंबर्स या है या फिर कोई भी वे हो सकता है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो देखो, केवल शादी का ही मामला नहीं है, अपने बच्चों की स्कूलिंग का भी मामला है। रायपुर में जैसे हमने एक स्कूल क्रिएट किया है, तो बहुत सारे पेरेंट्स पूरे देश से अपना बिजनेस वाइंड अप करके केवल अपने बच्चे को अच्छी एजुकेशन देना है इसलिए रायपुर में आके रह रहे हैं। ऐसे भी कुछ पेरेंट्स हैं। तो ये बात हमको इंपॉर्टेंट लगती है कि कल को हमारे बच्चों, हम अपने एक बच्चे के लिए स्कूल स्कूल क्रिएट नहीं कर सकते, पर मेरे को लगता है कि ये बहुत पॉजिटिव स्थिति है आपकी यहाँ पे कि सौ सौ पेयर एक साथ तैयार हैं, तो हमारे पास वो क्रिटिकल मास पढ़ने के लिए भी होगा, पढ़ाने के लिए भी होगा।
हम्म हम्म सब।
हम सौ परिवार अपने बच्चों के लिए, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप सूरत में रहते हो कि अहमदाबाद में रहते हो, हम मिलजुल के फ्यूचर में ऐसा सोच सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमारी योग्यता बनने की बात है।
और हमने काफी
हमारे पास जो कुछ भी स्कूल को लेके स्किल उपलब्ध है वो निःशुल्क उपलब्ध है। हमारी तरफ से ऐसा नहीं है कि हाँ हमको कुछ चीज बेचनी है या हमको, हम तो चाहते ही हैं कुछ समाज में अच्छा हो, है ना, तो वो सब हमारे पास से उपलब्ध हो जाएगा।
वो कुछ एज ग्रुप में डिवाइड होता है कि इतने साल का बच्चा ये सीख सकता है, ऐसा कुछ हमारे पास चार्ट।
वो होता है, सब होता है, लेकिन धीरे से उसको आगे करेंगे, समय आने से पहले एक एक, एक स्टेप पार कर जाएं।
और हमने काफ़ी चीज़ें इस तीन दिनों में रियल एग्जाम्पल से सीखा और वो बहुत ही अच्छा लगा। तो हमें मोर ऐसे अच्छे वाले रियल एग्जाम्पल, आपने काफ़ी नई नई चीज़ें बताई कि समाज में ऐसा भी हो रहा है, तो वो चीज़ को सुनने के बाद हमारे ग्रुप में उस ये डिस्कस हुआ कि ये टाइम का लिमिट था, अदरवाइज हमें ऐसे मोर एग्जाम्पल सुनने में इंटरेस्ट है।
जी बढ़िया, बहुत बढ़िया, thank you, thank you. हाँ जी, नेक्स्ट ग्रुप।
अ, सर हम लोग के ग्रुप में अ, ये जो आगे जो बताया उनसे अलग अ, एक पॉइंट जो अलग से डिस्कस हुआ था वो ये था कि स्पेसिफिक वर्कशॉप हम रखें अ, जो कपल बच्चा प्लान कर रहे हैं या जो लेडीज़ जो प्रेग्नेंट है उनके लिए गर्भ संस्कार के ऊपर जिसमें ज़्यादा बात हो। तो ये जो आगे डिस्कस हुआ ड्यूरेशन का, उसके सिवा ये एक अलग से था हम लोग।
बहुत बढ़िया, बढ़िया।
Thank you thank you और
सर और एक क्वेश्चन था कि हमें अगर अ, कोई फियांसी है उसकी फैमिली अभी रेडी नहीं है उनको ऐसा कुछ शिविर ऐड आने के लिए तो हमें क्या बोल के बताना चाहिए कि ये इसमें क्या हो रहा है how to हम दूसरे को इनवाइट करने के लिए क्या कर सकते हैं?
देखिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हम अपनी फैमिली को कैसे इनवाइट करें, क्योंकि अक्सर
शिविर ऐसा कुछ बोलने पे वो लोग चले जाएँगे तो यहाँ पे हम गर्भ संस्कार या फिर चाइल्ड एजुकेशन वो वर्ड यूज कर सकते हैं।
हाँ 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 हाँ। हाँ तो बेसिकली यदि ये पूरा सिस्टम देखोगे तो ये एजुकेशन सिस्टम है। तीन दिन आपने देख लिया, इसमें किसी तरह का चिन्ह, प्रतीक, पाठ, पूजा, मंत्र, माला कुछ नहीं है, ये शुद्ध रूप से एजुकेशन है।
हम्म।
तो बेसिकली ये एजुकेशन सिस्टम है। तो अपने परिवार में हार्मनी कैसे हो और अपने बच्चों को हम सही एजुकेशन कैसे दे पाएं, उसके लिए एक एजुकेशन सिस्टम है। उस एजुकेशन सिस्टम में गर्भ संस्कार के लिए ये आवश्यक शर्त है कि पूरी फैमिली शामिल हो, नहीं तो एडमिशन नहीं होता है।
इसको हम पोस्टर के फॉर्म में भी ला सकते हैं, जैसे यहाँ पे हमने लिखा है ऐसा नीचे भी लिख सकते हैं, तो एडवर्ट अपने फैमिली को कन्विंस करना काफी काफी लोगों के लिए ऐड, जैसे यहाँ पे हमने Happy Marrige लिखा, उस ऐसे ही कोई अ, सात या आठ दिन का जो फ- अ, श- अ, परिचय शिविर है उसका नाम कुछ चेंज करके ऐसा कुछ कर सकते हैं, तो ज्यादा लोग उस एजुकेशन या फिर न्यू चाइल्ड एजुकेशन को ऐसा कुछ करके।
क्या? क्या क्या करें आप बताइए। आप नाम सजेस्ट करिए, जो सबकी तरफ से आएगा वो रख देंगे।
ये
हैप्पी फैमिली हो सकता।
Happy happy family and good parenting, वो कुछ भी नाम जो आप सोच लीजिए आप।
क्योंकि पेरेंटिंग करके बिजनेस काफी चल रहा है मार्केट में, आप देखोगे तो पेरेंटिंग की बुक आती है, शिविर बच्चे प्लान करने से पहले काफी कपल अवेयर हो जाता है कि मुझे नया बच्चा लाना है तो उसके लिए मुझे क्या, वो नाइन्थ मंथ में कैसा होगा, एट्थ मंथ में अ, कैसे डेवलप हो रहा होगा वूम में, वो चीज़ भी पढ़ना चाहता है, और उसको बाहर आने के बाद कौन से एज ग्रुप में मुझे कौन से टॉय देने हैं, उसके साथ किस तरह से क्या इंट्रोड्यूस करना है, काफी अवेयरनेस पेरेंट्स में तो है, मगर उसको एक डायरेक्शन मिल जाएगी तो वो और अच्छी तरह से अ, बढ़ सकता है।
हाँ। करेंगे, इसको इवॉल्व करेंगे, बढ़िया है। ऐसा हम पिछले एक दो साल से सोच ही रहे हैं। यदि इतने सारे पढ़े लिखे यूथ मिलके सोचेंगे तो संसार में जो अच्छा लोग कर रहे हैं उसको भी एक्सप्लोर करेंगे, और ये ज्ञान की रोशनी में, दर्शन की रोशनी में एक बार उसको पूरा पूरा हमारे व्यू में आ जाए, फिर ये नया तरह से इवॉल्व होगा। तो ये सौ लोग मिलके अपनी फैमिलीज में गर्भ संस्कार को इवॉल्व करेंगे और आपस में उसको शेयर करेंगे, इसके रिजल्ट आपस में शेयर करेंगे और एक अच्छा वातावरण बनेगा। बढ़िया, thank you. हाँ जी,
ग्रुप की ओर से अ, सभी को लाइक सब आपके प्रति कृतज्ञ है। अच्छा हम लोगों को डिलीवर किया अच्छा और थोड़ी स्थिति बनी है अभी मोर क्लैरिटी जैसे आपने बताया कि आ, कम से कम आठ दिन या दस दिन की शिविर हो सके तो ग्रुप की वही इच्छा है कि फैमिली को इंक्लूड करके एंड they सब लोग कॉन्फिडेंट है कि फैमिली भी हमारे साथ जुड़ सकती है।
थोड़ा माइक ऊपर करिए।
और पहले से नाम भी सजेस्ट किया कि उसका नाम हम जैसे हैप्पी फैमिली ऐसे शिविर कर सकते हैं। संबंधों को थोड़ा डिटेल में सिखाया जाए। अभी सिर्फ संबंधों को मतलब नाम भी हमने यहाँ पे शायद में भी नहीं लिखा है तो सबकी ऐसी इच्छा थी कि क्या-क्या संबंध होता है, थोड़ा जानना था। पेरेंटिंग की शिविर हो सके कि बच्चों को कैसे पाले, ऐसे भी क्वेश्चन आए हैं कि आफ्टर बेबी उसकी परवरिश कैसी हो सके, और पर्टिकुलर बच्चों के लिए भी शिविर हो या फिर ऐसे प्रबोधक उपलब्ध उपलब्ध किए जाए या फिर ट्रेन किया जाए।
बढ़िया। हाँ जी, और?
हेलो।
हाँ जी।
भैया ओके। काफ़ी सारी बातें, सबसे पहली चीज़ की जो पिछले तीस साल में हमने नहीं सीखी थी वो कल अभी दो तीन दिन में हमने सीख ली। सो, काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे, कंफ्यूजन थे, जो प्रॉब्लम्स थे वो एक्चुअली प्रॉब्लम्स है ही नहीं, और काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस थे ऑटोमेटिकली उसका आंसर मिल गया। और ग्रुप में हमने वही डिस्कस किया कि ये तो अटेंड किया, अभी साथ साथ तो सेवन डे का जो शिविर है we will we are willing to attend that, क्योंकि इसमें तीन दिन में इतना कुछ मिला तो सात दिन में तो बहुत कुछ मिलने वाला है। और एक लेवल का सेटिस्फेक्शन भी हो गया जो मैंने एक्चुअली फ्रेंकली टॉकिंग।
हाँ देखिए, ये तीन दिन तो ऐसा मानिए कि हमारे आपके परिचय के लिए थे, हम आप आपस में इंट्रोड्यूस हो पाए और ये समझ पाए कि जो हमारी जर्नी है, जो हमारी ज़रूरत है, वो पूरा हो सकती है, एक संभावना बनी है। एक्चुअल कंटेंट अभी आना बाकी है।
और दूसरी चीज़ की जो हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था उससे भी ज़्यादा हमें मिला। वी हैड नेवर थॉट कि इतना सब कुछ डेप्थ में और इतना सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
बहुत बढ़िया,
एंड we were dependent और we were rather कि किसी के ऊपर हमारा हक है, वो अभी नहीं है क्योंकि पहले हमारा हमारे ऊपर हक है।
बहुत बढ़िया।
और दूसरा चीज़ व्हाट आई विश कि uh, मेरे काफ़ी सारे दोस्त ऐसे हैं who are addicted, so in case जैसे हमने Happy Marrige का प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है, सो मेरे ऐसे काफ़ी रिलेटिव्स हैं जिनके कोई एक स्पेशली हस्बैंड को addicted, they are addicted, so in case उनके लिए जैसे हमने Happy Marrige किया वैसे ही कुछ उनके लिए कुछ प्रोग्राम हो। तो मैंने मार्केट में देखा बहुत जगह पे पैसे दे के लोगों के वो आदत छूटती नहीं है, but this is the thing जिससे किसी लोगों की आदत छूट सकती है। So I salute first of all the thinking, the research जो आपने किया और आपने अपनी पूरी लाइफ डेडिकेट करके अभी फ्री ऑफ कॉस्ट आप ये दे, rather I won't say free of cost, लेकिन आप एक सेवा का भाव लेके आप कर रहे हो। So first of all I salute you and we all of us rather, क्योंकि आज मार्केट में से बहुत सारे लोग हैं जो दे रहे हैं, लेकिन सामने वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं in terms of finance, but you are not expecting anything, आप किसी का भला सोच रहे हो। सो ऐसे बहुत कम लोग हैं। सो we all salute you for that.
आप में से कितने लोग ऐसा होना चाहते हो? सब गरीबी दूर हो जाएगी। आप लोगों में बहुत पोटेंशियल है, सही कंटेंट मिलेगा तो उसका जलवा घर में भी दिखाई देगा, बाहर भी दिखाई देगा।
And we felt that we are lucky to attend this. Apart from that कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपने एक बताया, आपने ही बताया कि जो मैंने सोचा कि भागवत सप्ताह होती है, लेकिन उसके बजाय मुझे लगा कि ये शिविर होना चाहिए जो सात दिन के लिए।
हाँ।
सो, कुछ तीन घंटे पहले ही मुझे ये सोच आया कि हमारे एरिया में I belong to Dwarka, so वहाँ पे काफ़ी सारा ऐसा है जो सप्ताह होती है हर दो महीने तीन महीने, उसके बजाय ये this is a very realistic practical logical thing जो हर जगह पे ज़रूरत है। So I will try my level best कि मैं हो सके उतने फैमिलीज को फ्रेंड्स को यहाँ पे ला सकूँ, मीन्स क्योंकि सबके बेनिफिट के लिए। अपार्ट फ्रॉम that आज तक I I was driving in Ahmedabad, I am in Ahmedabad since last three years. So जब भी मैं ड्राइव करता था ट्रैफिक के कहीं पे जाते गुस्सा आता है, लेकिन अब कैसा होगा जो आपने आगे दिखाया था कि अगर कोई हॉर्न बजा रहा है तो उस, उसके ऊपर गुस्से होने के बजाय हम उसको तथास्तु बोलेंगे, क्योंकि हमें पता चल गया क्योंकि वो गुस्सा क्यों हो रहा है या हमें गुस्सा क्यों आ रहा है। So instead of getting angry, we'll be now cool and calm. So we'll be able to control ourselves. और कुछ चीज़ें जो एक ये स्पेशली कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए भी ये एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है, फैमिली के लिए तो है ही, बट अभी जो कॉलेज में जो माहौल चलता है शो ऑफ का वो काफ़ी ज़्यादा है।
ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, करेंगे तो थोड़ा Short में हो गया।
So we can also go do for that. Okay,
बढ़िया, thank you, thank you, thank you, बहुत बढ़िया रहा,
thank you so much.
अ, ये तीन दिन में शायद हमने एक बहुत डीप मैसेज शायद हम जो कभी नहीं देखते हैं या कभी नहीं समझते हैं वो समझ लिया है। अ, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, पर एक वाक्य हमने बोर्ड पे लिखा था, विद्यालय और घर, वही अगर हम पकड़ के चलें तो ये बहुत जल्दी फैल जाएगा, क्योंकि विद्यालय से मास में स्प्रेड होता है और घर से इंडिविजुअली स्प्रेड होता है।
बहुत बढ़िया।
तो अगर घर और विद्यालय दोनों इस चीज़ में शामिल हो जाएँ तो ये बहुत इजीली, अ, मतलब हो जाएगा। और हमारे ग्रुप्स ने, अ, ग्रुप में से हम, अ, ये जो परिचय है, मैं तो इंडिविजुअली शायद पूरा कोर्स करना चाहता हूँ और शायद करूँगा भी, पर, अ, हम सब अभी परिचय के लिए एग्री हो गए हैं और सब ये मान रहे हैं कि अगर कोई नज़दीक की विसिनिटी में हो तो सबके लिए ज़्यादा कन्वीनियंट रहेगा। Thank you.
Thank you, thank you.
थोड़ा हमारा भी ऑन द सेम लाइंस है। हमारा अ, सबसे पहला था ऑब्जर्वेशन कि ये तीन दिन बहुत कम लगे सबको। अ, ये this can be a trial run और this can be a precursor for the eight day शिविर। कुछ लोग लगता है कि वो आठ दिन तो बहुत ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, तो तीन दिन के लिए यहाँ पर आओ और यहाँ से थोड़ा उसको समझ के फिर आप आगे वहाँ आओ, क्योंकि ये इनफ नहीं है। और इसके अलावा जो बात हो रही है उसमें मेरा भी था कि मैंने मेरे कई फ्रेंड्स से बात किया, तो I think जो वर्ड शिविर है वो लगता है कि बहुत लाइक बड़े लोगों के लिए है, तो वो कुछ वर्ड चेंज करें, क्योंकि I think this is more useful, this is for everybody, but जो लाइक स्कूल में है, कॉलेज में है, यंगस्टर्स हैं, उनके लिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है to learn at this point. तो अगर उसको like life education skills, life skills थोड़ा ऐसा अपन लाइक प्रमोट करें, we can have a YouTube channel जहाँ आप थोड़े लाइक मेन जो होते हैं लाइक क्वेश्चन की like what is motherhood, what is गर्भ अवस्था, वो सब के बारे में आप सिर्फ एक like you putting a small video of five minutes. Okay, अभी आपका जो आता है video which is half an hour, वो कोई देखता नहीं है। जब मैं उनको भेजता हूँ तो एक्चुअल में यंगस्टर उसको आगे पूरा देखते नहीं है।
आप समझना और आप यूट्यूब चलाना है, सारा काम हमसे थोड़ी करवाओगे, आप भी करना।
नहीं नहीं नहीं, ऑफ कोर्स। <laughs>
हेलो सर, बहुत सारे जो टॉपिक्स है वो कवर हो गए हैं, फिर भी एक तो शिविर का टाइम थोड़ा ज़्यादा हो तो इफेक्टिव ज़्यादा रहेगा। दूसरा एक इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जो अभी एक कपल ने खड़े होकर जो पालीताना में क्लैरिटी के साथ उन्होंने अपने इश्यू सॉल्व किए और यहाँ हमारे बीच शेयरिंग हुई, तो ऐसा अगर अगली शिविर में ऐसा जो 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 भी जिनके भी ये शिविर अटेंड करने के बाद ऐसा कोई पर्सनल इश्यूज वगैरह सॉल्व हुए हैं और अगर ये हस्बैंड वाइफ की जो शिविर होती है उसमें उनकी शेयरिंग बढ़ाई जाए तो मैं मानता हूँ कि वो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। एजुकेशन पर अगर कुछ स्पेशली प्रकाश डाला जाए तो आप जैसे अदर स्टेट्स में काम करके रिजल्ट ला रहे हो, ऐसे मैं मानता हूँ कि Gujarat में भी रिजल्ट आ सकते हैं।
बढ़िया, हाँ जी।
अ, हमारे ग्रुप में सबकी इच्छा यही है कि ये जर्नी शुरू हुई है तो अब रुकनी नहीं चाहिए। और पॉइंट है कि रेगुलर इंटरवल शिविर होनी चाहिए कि फीडबैक शिविर, जैसे कि ऐसे हमने एक वर्कशॉप कर लिया तीन दिन का या सात दिन, सात दिन का कोई शिविर या तो फिर छः महीने बाद इसका फीडबैक की जैसे हमारी लाइफ हुई है, छः महीने में क्या प्रॉब्लम आया, क्या सॉल्यूशन आया, क्या निष्कर्ष आया और क्या प्रश्न है, तो उसके सॉल्यूशन के लिए एक फीडबैक शिविर। दूसरी बात, अ, दूसरा सजेशन ये आया कि स्टूडेंट को टेंथ और ट्वेल्थ के बाद बहुत लंबा वेकेशन मिलता है, तो उसके लिए शिविर और, अ, डि-, अ, बैचलर डिवोर्सी और, अ, विडो के लिए शिविर होनी चाहिए, क्यों-, क्योंकि उसकी तकलीफें ज़्यादा रहती है। और एक सुझाव ऐसा भी आया कि जीवन विद्या में से पार्टनर मिले, ऐसा भी कुछ होना चाहिए।
ऐसा करता हूँ, मैरिज ब्यूरो खोल लेता हूँ।
हाँ जी,
हाँ अ, हमारे ग्रुप में सबको काफ़ी अच्छा लगा तीन दिन का ये शिविर अटेंड करके। उनको यहाँ का जो माहौल है, डिस्कशन और जो बाहर का रात का गोष्ठी का माहौल होता है, वो सब देख के काफ़ी अच्छा लगा। और जो उन फंडामेंटल्स होते हैं लाइफ के, वो भी काफ़ी स्ट्रांग हुए। जैसे अ, ज़िंदा रहना और जीना में जो डिफरेंस है, फिर मैरिज में फिफ्टी फिफ्टी नहीं होता, ये ये बहुत लोगों का प्रॉब्लम था कि फिफ्टी फिफ्टी करते थे मैरिज में। फिर क्यों जी रहे हैं, जिए कैसे, एक्सेप्टेंस, फिर रिस्पॉन्ड रादर देन रिएक्ट, तो ये सब कंसेप्ट्स काफ़ी क्लियर हुए। पर हमको थोड़ा इसमें एक और गाइडेंस चाहिए कि हम इसको अप्लाई कैसे करें लाइफ में। जिस
देखिए एक मिनट में बता देता हूँ। हाँ जी, सभी एक बार ध्यान से सुन ले, ऑल ऑफ यू। नमस्कार, बीच वाला बैच। ये जैसा कि पहले भी कहा गया, ये पहली बार 20 साल में पहली बार हमने इस तरह की वर्कशॉप की और मैंने आपसे शेयर किया कि चर्चा चर्चा में कुछ ऐसा निकल आया और ये चर्चा चर्चा में ये वर्कशॉप ऑर्गेनाइज हो गई। हम रेगुलर में कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मतलब लोगों, जब आप कहते हैं ना कि ये आचरण में कैसे आएगा, फाइनली तो आचरण में आना चाहिए, बोलने बताने से तो कोई बात नहीं बन रही है, तो आचरण में कैसे आएगा? तो सूत्र है कि सुना हुआ सुनाने के काम आता है, समझा हुआ जीने के काम आता है। इसका मतलब है जो जीने में आ गया वही समझा है, बाकी सब मेमोरी में रहता है, ठीक। लेकिन मेमोरी में आ जाए वो भी एक पार्ट है। तो जो रूटीन में हम करते हैं वो ऐसे करते हैं कि हम कोई भी एक शिविर, ये कोई भी एक शिविर अनाउंस हो गया तो देश भर से लोग उसमें आ जाते हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ लोगों ने किए हैं वो लोग उन लोगों को भेजते हैं। अब एक शिविर आठ दिन का हो गया, आठ दिन के बाद फिर हम वहीं पे फिल्टर कर देते हैं कि जिन लोगों को इस प्रोसेस में आगे बढ़ना है वो स्टेप टू में आ जाएं। तो वहीं से लोग स्टेप टू में चले जाते हैं, फिर आठ दिन दो महीने बाद, और वहीं से स्टेप थ्री में चले जाते हैं, फिर आठ दिन, फिर दो महीने बाद। जो स्टेप थ्री तक पहुंचे और जिनको लगता है कि अब ये पूरी तरह से मेरी फैमिली और मेरे आचरण में आ जाए और मैं भी दूसरों के साथ इसको शेयर कर सकूं, मेरी उतनी हैसियत बन जाए, तो उसके साथ फिर टू इयर्स चलता है, जिसमें कि हर दो महीने बाद हम आठ दिन के लिए मिलते रहते हैं और उनकी फैमिलीज में फिर वो, वो कंटिन्यूटी बनती है, क्योंकि दो महीने बाद मिलना है और इस पे लगभग बारह बुक्स हैं, तो हर, हर दो महीने बाद आठ दिन में एक बुक कवर करते हैं, है ना। उस तरह से फिर ये प्रोसेस दो साल चलता है।
तब जाके वो एक क्लैरिटी, तब जाके वो एक बेस बनता है। तो यदि जैसे मान लो आप लोग आगे बढ़ेंगे, तो जैसे अभी आप लोग का भाव आ रहा है, एक बार बाकी लोगों का भी आ जाए, तो इस ग्रुप के लिए कैसे सोचेंगे, वो आगे प्लान करेंगे। हमारे सारे मित्र जो इस पूरे वर्कशॉप को होल्ड करते हैं, ये अच्छी बात है कि यहाँ उपलब्ध हैं, सभी सुन रहे हैं, तो जो आपकी तरफ से आएगा फिर उसको सुन के और आगे के लिए हम कुछ इवॉल्व करेंगे। बढ़िया, धन्यवाद। हाँ जी, नेक्स्ट।
Thank you.
अ, पहले तो हमारा पूरा ग्रुप बहुत ही खुश है और बहुत ही आभार व्यक्त करता है सबका। जी हाँ, अ, जिन्होंने भी ये ऑर्गेनाइज करने में मदद किया उन सबका आभार व्यक्त करते हैं, आपका भी कि इतना अच्छा एक्सपीरियंस हमें यहाँ पे करने को मिला। दूसरी बात, दो तीन सवाल थे कि एक तो यही था कि अ, हम इसको अपनी रूटीन लाइफ में अ, कैसे डाल सके, क्योंकि अभी तो ये तीन दिन है यहाँ पे एटमॉस्फेयर बड़ा ऐसा था कि चलो ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, मतलब पूरा फोड़ देंगे जिंदगी को, पर अभी घर जाएंगे हफ्ते दो हफ्ते में सब भूल जाएंगे, तो फिर
देखो सीधा प्रिंसिपल है, जितनी एज उतने महीने दे दो, इससे कम में होने वाला नहीं है। आचरण में कोई चीज का ट्रांसलेट होना एक बड़ी घटना है, ये सुनने सुनाने वाला काम नहीं है। ये ठीक है कि बिगिनिंग सुनने सुनाने से होगी, तो थोड़ा सा इसमें हम, मैंने फिर पहले भी आपसे कहा, हम केमिस्ट्री और फिजिक्स पढ़ा रहे हैं तो उसके लिए हमने 25 साल तैयारी की है। जिंदगी को ट्रांसलेट कर ले जाएं और जिंदगी मल्टीप्लाई कर लें तो कम से कम 25 महीने तो सोच के रखो।
दूसरा जो सभी लेडीज थी हमारे ग्रुप में, उनका कहना है कि अगर गर्भ संस्कार पे कोई ट्रेनिंग होती है तो उनके लिए सब एग्री है और उस सबकी इच्छा है कि ऐसा कुछ हो, क्योंकि अभी सभी के नई नई शादी हुई। तीसरी बात यह थी कि फैमिली को कैसे कन्विंस करें, तो I think उसका जवाब दे दिया था, तो
मैं उसके लिए और बता दूंगा, और भी तरीका है।
बता दूं, ओके, और आखिर में मैं कंक्लूड करना चाहूँगा मेरी बात कि जैसे आजकल यहाँ पे मार्केट में काफ़ी सारे, दो ही मिनट की बात है, काफ़ी सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं जो हमें अ, सीधा डायरेक्ट किसी जगह पे पहुंचने के लिए कैसे भी करके वहाँ पे पहुंचने के लिए मोटिवेट करते हैं। तो अम, जैसे मैंने यहाँ पे अभी ग्रुप डिस्कशन में भी बताया था कि जैसे अभी एक पंद्रह माड़ का बीम कॉलम वाला बिल्डिंग खड़ा कर दिया जिसमें सिर्फ बीम और कॉलम है, तो मोटिवेशनल स्पीकर तुम्हें सीधा पंद्रहवें माड़ पे, जहाँ पे सीढ़ियाँ नहीं है, सीधा पंद्रहवें माड़ पे कैसे पहुंचे वो सिखाते हैं। जैसे कि दूसरी बिल्डिंग से छलांग मारो, वो पिलर के सहारे चढ़ जाओ। पर यहाँ पे ऐसा सीखा है तीन दिन में कि एक स्टेप बाय स्टेप, एक स्टेप खुद ही बनाते चलो, खुद ही बनाते चलो, तो खुद भी पहुंच जाओगे पंद्रहवें माड़ पे, टाइम लगेगा पर खुद भी पहुंचोगे और साथ में जितने भी होगे सबको पहुंचाओगे।
पूरी फैमिली को लेके चलोगे।
तो ये एक बहुत बड़ा लर्निंग रहा और इसके लिए सबको शुक्रिया अदा करता हूँ। Thank you.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए जो ये बात बोल रहे हैं ना, उसमें इंपॉर्टेंट बात ये है, अभी हम सब की स्थिति ये है, इवन हस्बैंड वाइफ होते हुए भी हमारी जर्नी इंडिविजुअल हो गई है। हस्बैंड वाइफ होने के बावजूद भी हमारी जर्नी इंडिविजुअल हो गई है, तो फैमिली की एज ए होल कोई जर्नी नहीं है। मेरा कैरियर, मेरी जर्नी, मे my life, my rules, my space, है ना, ऐसे करते करते लगभग हम अकेले होने की स्थिति में आ गए। ये पूरी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें कि पूरा कुटुंब इवॉल्व होगा, पूरा कुटुंब इवॉल्व होगा, वो एक अलग दुनिया होगी। तो मेरे को लग रहा है कि एक बार हम आठ दिन वाले वर्कशॉप से गुजरेंगे, दो सेट में गुजरेंगे, तब जाके वो सेट कंप्लीट होगा, तो एक व्यू पूरा आ जाएगा। अक्सर तो जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं सब तो छूट जा रहे हैं ना, और लास्ट में जहाँ पहुँचे वहाँ हम भी अकेले हो गए। बहुत बढ़िया। हाँ जी, नेक्स्ट। हाँ जी,
हाय, मेरा नाम यश है और अ, मैं मेरी वाइफ के साथ आया हूँ बॉम्बे से। और अ, सर हमारे ग्रुप में मोस्ट ऑफ द लोगों ने ऑलरेडी किया हुआ है अ, प- परिचय एंड मे बी एडवांस्ड। तो मैंने ये शिविर के बारे में अ, हिमांशु प्रशांत और दशरथ अंकल से सुना था 2019 में, तब से मेरी इच्छा थी ये करने की। बट जैसे मैंने कल कहा था कि कोविड में अ, जो फ्रस्ट्रेशन लेवल था काम का वो काफ़ी ज़्यादा था, तो मुझे करना ही था ये और मुझे आठ दिन वाला ही करना था। बट फिर मैंने सोचा कि एक बार तीन दिन वाला पहले कर लेता हूँ, तो उससे थोड़ा बहुत तो क्लैरिटी आएगी। क्या क्लैरिटी आएगी मुझे पता नहीं था। तो एटलीस्ट ये तीन दिन में अ, थोड़ा सा लोकेशन का आइडिया आया है, तो अभी उस पर और विचार करना है। एंड uh, उसके बाद uh, हम दोनों ही करने वाले हैं uh, आगे का पूरा कोर्स, जैसे जैसे टाइम मिलेगा। दूसरा, हम लोग uh, यहाँ पे आने से पहले ही सोच रहे थे कि uh, जो बॉम्बे में हम लोग लाइफ जी रहे हैं वो हमें नहीं जीनी है। तो उसका ऑप्शन है कि हम लोग क्या बम्बई में वो दूसरी वाली ज़िंदगी जी सकें या फिर बम्बई से बाहर निकल जाएं। तो वो एक क्वेश्चन अभी भी ओपन है जिस पे हम लोग अ, अभी भी सोच रहे हैं। एंड जो एक चीज़ मेरे को तीन दिन में समझ आई कि अ, निरंतर सुख चाहिए, तो निरंतर सुख के लिए अ, निरंतर हम लोगों को उतना एफर्ट्स भी देना होगा। तो एज अ टीम हम लोग वही अ, सोच रहे थे और डिस्कस किया कि जब तक हम नेक्स्ट शिविर में आए तो हम लोग ये कर सकते हैं कि ये तीन दिन में जो भी बेस बना उसका एक रफ स्केच या कोई मेन पॉइंट्स हैं वो एक पेपर में आ, लिख दें और एवरी डे रात को सोने से पहले या सुबह पहले उठ के प्रीवियस डे का हमारा जो भी घटनाएं घटी और हमारा जो भी एक बिहेवियर था तो उस पर कहाँ कहाँ हम लोगों ने रिएक्ट किया और कहाँ रिस्पॉन्ड किया और कहाँ हम लोग बेहतर हो सकते थे। वो मे बी डेली नहीं हो सकता है तो टू टू दो दिन में एक बार या तीन दिन में एक बार वैसे करके। तो एक जब भी हम लोग नेक्स्ट शिविर के लिए आएंगे जो भी हो लेवल, तो बेटर क्लैरिटी के साथ आ सकते हैं।
बिल्कुल ठीक। देखिए, जो लोग YouTube से पूरा शिविर करके आते हैं उनको पहले ही शिविर में काफी अच्छे रिजल्ट्स मिल जाते हैं, क्योंकि उनको कंटेंट का इंफॉर्मेशन उस रूप में रहता है। जब यहाँ चल रहा होता है तो उनके अंदर चलना शुरू हो जाता है। तो जितनी तैयारी के साथ आओगे उतना रिजल्ट बेहतर हो जाएगा। हाँ जी,
हेलो.
हाँ।
Hello, I am from, my name is Preksha Patel from Gandhinagar.
हाँ,
Uh, मैंने फर्स्ट शिविर की थी निकोरा में, और अब सेकंड है, सेकंड हम मैंने मांडवी की थी और ये थर्ड है। और सेकंड की तो मुझे ऐसा लगा कि वस्तु से वो प्रेम था ना, मुझे तो वस्तु से प्रेम नहीं, अब समझन से प्रेम करना है मुझे।
बहुत बढ़िया
और मैं, मुझे ऐसी इच्छा है कि मैं जब शिविर सीखूंगी तो मेरी सेकंड शिविर में मेरी फैमिली साथ हो। जब मेरा आचरण अच्छा होगा तो स-, मेरी फैमिली सामने से बोलनी चाहिए कि तेरा आचरण अच्छा है तो हम भी शिविर करें, हम भी समझे। तो मेरा ये है कि मैं अब शिविर का अध्ययन करूं और ऐसा समझूं कि मेरा आचरण इतना अच्छा हो जाए कि दूसरे को ऐसा लगे कि ये इतना अच्छा आचरण है तो हम भी शिविर करें, ऐसा समझे उसको।
जी, बढ़िया,
और हमारी ग्रुप से ये क्लियरिटी आई है कि, अ, सब लोग अध्ययन आगे करना है उन लोग को।
हेलो हेलो
गुड गुड, हाँ जी,
हेलो, मेरा नाम पाटीदार मैत्री और मैं तीन साल से जीवन विद्या से जुड़ी हूँ। और हमारे ग्रुप में ये ये निष्कर्ष निकला कि अभी घर पे जाएंगे तो थोड़ा माहौल बदल जाएगा, तो साथ में पठन का थोड़ा थोड़ा जो भी है ऑडियो वीडियो देखे और साथ में पठन करे कॉल से, ऐसा फिर आगे की परिचय शिविर करे।
बढ़िया, नेक्स्ट।
हेलो, हमारे ग्रुप से ये निकला कि हम सभी लोग अभी एक ही ऑप्शन है, समझना है, और इसके लिए अध्ययन, अध्ययन और अध्ययन। मेरी खुद की बात करूँ तो मैंने मेरे हस्बैंड से, अ, दूसरे शिविर के बाद बोला है कि अब लाइफ में मुझे ना गहने चाहिए ना कपड़े चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ दो साल दीजिए और दो साल पूरा मुझे मध्यस्थ दर्शन को समझना है। और अब ये हो गया कि मेरे हस्बैंड इस बार इसमें साथ आ गए तो उन्होंने भी बोला कि भाई बराबर ये बात तो समझने वाली है। अब तक मुझे भी पता नहीं था कि जिंदा रहना और जीना रहना अलग है, तो बोलती रहती थी भाव विचार भाव विचार। तो अब मेरे में और कॉन्फिडेंस आ गया है कि मेरा हस्बैंड मेरे साथ है तो मैं डेफिनेटली इस, इसको आर पार कर, कर सकूँगी और अध्ययन कर सकूँगी। धन्यवाद।
देखिए, सारी परेशानी इतनी है कि हम अपने में जूझ रहे हैं, अपनों से जूझ रहे हैं, और दोनों को यहाँ बिठा दिया और दोनों का मुंडन संस्कार हो गया, तो कहानी पूरी हो गई। हाँ जी, हॉल तक लाना आपकी ज़िम्मेदारी, आगे मेरी ज़िम्मेदारी। हाँ जी, नेक्स्ट।
हाँ, तो मोस्ट ऑफ द पॉइंट्स तो कवर हो ही चुके हैं, but I would just add some more कि जैसे भैया ने बोला, आपने भी बोला था कि ये सिर्फ एक ट्रेलर है, बट ट्रेलर का ड्यूरेशन भी बहुत छोटा लगा, क्योंकि uh, ये इन टोटल ऑनेस्टी बहुत ही आई ओपनिंग और बहुत ही ग्रिपिंग सेशन था कि जहाँ पे एक भी मोमेंट पे ऐसा नहीं लगा कि यार बोर हो रहे हैं या एक भी मो
बहुत बढ़िया। मुझको भी ये डर था, मुझको भी ये डर था, क्योंकि आप यंग जनरेशन का जिस तरह का डिस्ट्रैक्शन है या जिस तरह का लाइफस्टाइल है, आप कंटेंट को कितना अप्रिशिएट कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे। मेरे मन में भी एक संकोच था, लेकिन मैं सभा को बहुत अप्रिशिएट करना चाहता हूँ कि जिस तरह से कंटेंट आया है, है ना, आप उसको बहुत अच्छे से ले पाए।
सर दूसरा एक सुझाव ये है कि स्पेशली फॉर जो लोग पहली, जिनकी ये पहली शिविर थी, तो उनको काफ़ी लोगों को हमारे ग्रुप में ऐसा लगा कि जो इन्फॉर्मेशन का फ्लो है वो बहुत ही ज़्यादा है, यानी information is very unlimited, maybe हमारी समझ उतनी खुली नहीं है, but information is too much. तो थोड़ा अगर हम यहाँ पे हम इसको रैशनलाइज करने की बातें कर रहे हैं, चीज़ों को लॉजिक किससे समझने की बात कर रहे हैं, तो कोई फ्लो चार्ट या ऐसा कोई प्रोसेस हो जिससे थोड़ा इजी हो जाए, पड़ाव पे एक आ जाए फिर आगे बढ़े।
कर सकते, कर सकते, कर सकते, बहुत बढ़िया,
फिर तीसरा हमारे ग्रुप में एक दो लोगों को जानना है कि लाइफ पार्टनर चुनने का एग्जैक्ट कोई प्रोसेस है। फिर हाँ, आपका ये सुझाव तो सबको हमारे ग्रुप में बहुत बढ़िया लगा कि ये इवेंट अगर फैमिली के साथ हो तो वो बहुत ही ज़्यादा मैस्मराइजिंग हो जाएगा, क्यों?
बहुत कुछ हो जाएगा।
क्योंकि अगर सारे लोग पॉइंट ए से जर्नी स्टार्ट करते हैं तो ग्रोथ भी स्टार्ट में होता है, इवैल्यूएशन भी अंदर अंदर हो जाता है, तो आपके बाहर की दुनिया में देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो एक ये सुझाव था। और एक और चीज़ थी कि स्पेशली फॉर पीपल जो पहली बार शिविर अटेंड कर रहे हैं तो वो पुराने लोगों को जानते हैं नहीं, तो हमारा सुझाव ऐसा था कि पहले दिन के पहले डे ज़ीरो कपल एक दो घंटे के लिए जहाँ पे थोड़ा सा आइस ब्रेकिंग सेशन जैसा हो कि जहाँ पे लोग एक दूसरे को थोड़ा बहुत जान जाए तो बोलने का डर भी निकल जाए। क्वेश्चंस काफ़ी सारे लोगों के दिमाग में है बट फियर ऑफ स्पीकिंग या शर्म आ रही है, एम्बेरसमेंट हो रहा है, जो भी है, तो वो थोड़ा बहुत हद तक दूर हो जाए।
बढ़िया।
और एक लास्ट कि आ,
पिछली बार, अगली बार जब कुटुंब शिविर होगा ना तो पहले गरबा करेंगे।
<laughs>
सुबह एक गरबा, शाम को एक गरबा।
और सर एक लास्ट चीज़ ये थी कि काफ़ी सारे लोगों ने ये भी बोला मेरे ग्रुप में कि हिंदी के काफ़ी वर्ड्स हैं ना बहुत भारी भरकम है, तो उसके लिए अ, अगर ऐसा मुमकिन हो कि 10-15 लोगों के बीच में ऑलरेडी किसी ने शिविर अटेंड किया हुआ है, वो बैठा हुआ है, तो उसकी परिभाषा क्लियर हो जाएगी। तो
गुजराती में भी कुछ कर दें तो अच्छा रहेगा।
Hindi, English, Gujarati is fine.
हाँ, हमने ऐसा किया है एक बार, लंच तक सेशन करने के बाद, लंच के बाद जो सेशन होता है उसको आधे घंटे के लिए, लंच के पहले का सेशन लंच के बाद आधा घंटे में गुजराती में समराइज कर दिया, ऐसा भी किया है। लेकिन फाइनली इस पूरे दर्शन पे जो बेसिक साहित्य है वो हिंदी में है, और एक वर्कशॉप करने के बाद में आपका वो गैप पूरा हो जाएगा। तो यदि Hindi पे आपके, हिंदी के वर्ड्स पे आपकी पकड़ बन जाएगी तो बुक्स को आप खुद भी पढ़ के समझ पाएंगे, वो एक बेहतर स्थिति होगी।
Right. और एक लास्ट चीज़ कि हमारे को उसमें मैरिड लोग जानना चाहते हैं कि Happy Marrige पे सेमिनार क्या 7 से 8 दिन का हो सकता है सिर्फ Happy Marrige पे, more longer duration,
Happy Marrige पे
सेम टॉपिक,
देखो क्या बोले, फिर से बोलो।
same topic, longer duration.
हाँ, लॉन्गर ड्यूरेशन। देखो अब नाम आप कुछ भी करो, देखो अब आप तीन दिन हम साथ में बैठ लिए हैं, ये क्लैरिटी बनी कि चाहे आप Happy Marrige के अंदर गया, चाहे आप Happy Marrige करो, चाहे आप गुड पेरेंटिंग करो, चाहे आप रिलेशनशिप करो, चाहे आप पर्पस ऑफ लाइफ करो, अल्टीमेटली ह्यूमन पे आपकी समझ बने बिना। इसलिए पहला वर्कशॉप आठ दिन केवल ह्यूमन बीइंग पे चलता है। एक बार ह्यूमन पे क्लैरिटी बन गई, हमारे मानव होने पे हमारी क्लैरिटी बन गई, फिर मैरिज भी हो जाएगी, गुड पेरेंटिंग भी हो जाएगा, बिजनेस भी हो जाएगा, समाज भी हो जाएगा, फिर सारा आगे का हो जाएगा। इसलिए पहले वो मानव की क्लैरिटी हो जाए, उसके बाद ही कुछ हो पाएगा।
Alright, thank you so much.
हाँ जी, और हो गया, हो गया, हो गया। क्या निष्कर्ष निकला? निष्कर्ष नंबर एक, आप कुछ कहना चाहते? निष्कर्ष नंबर एक, जितने हस्बैंड वाइफ यहाँ पे, जितने पेयर यहाँ पे आए, दोनों के कुटुंब सहित एक आठ दिन का शिविर ऑर्गेनाइज हो, आठ दिन का वर्कशॉप ऑर्गेनाइज हो, ऐसा आपने कहा। सहमत? सहमत। दूसरा, जो हमारे मन में आप सबको देखने से और बातचीत तीन दिन में जो आइडिया आया वो ये आया कि इसका टाइम जुलाई एंड हो सकता है। अभी जुलाई वाला एंड वाला स्लॉट खाली है, तो क्या जुलाई सेकंड हाफ आप लोगों को सूट करता है? जुलाई सेकंड हाफ जुलाई सेकेंड हाफ, ठीक है? इधर बीच में खाली है सारा, चलेगा आप लोग के लिए? ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्योंकि कोई एक डेट देखो सबको सूट नहीं करेगी हंड्रेड परसेंट, कहीं ना कहीं फिर हमको थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करना ही होगा। दूसरा, अब ये एक डेटा आ जाए कि आ देखो, एक तो ये हो गया कि जो हस्बैंड वाइफ आ रहे हैं, जो पेयर आ रहे हैं, उसकी इतनी क्लैरिटी बने कि वो आपकी फैमिली के लोग एक बार तो सारे आ जाएंगे, लेकिन बार बार तो नहीं आएंगे और बार बार हम भी नहीं बुला पाएंगे। तो करना ये होगा कि जो पेयर आ रहा है हस्बैंड वाइफ, उसकी इतनी क्लैरिटी बनेगी, जो नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे तो वो दो महीने के बीच का जो स्पेस होएगा उसमें परिवार के साथ आप उनको लेके चलेंगे, साथ में एक सपोर्ट सिस्टम रहेगा। जो आप आठ दिन में समझ के जा रहे हैं, यदि उसको आप परिवार में डिलीवर करने की तैयारी करेंगे, किसी के सपोर्ट से करेंगे, उससे आपकी गति बनेगी। नंबर एक, जब आप अगली बार आठ दिन के लिए आ रहे हैं तो अभी जुलाई में अभी क्या चल रहा है, अप्रैल, अप्रैल पूरा है अभी, अप्रैल मई जून जुलाई, बीच में दो तीन महीने हैं। दो तीन महीने में एक दो अच्छे शिविर हैं। रोज शाम को खाना खाने के बाद लगभग घर के सभी लोग उपलब्ध होते हैं, तो एक घंटे के लिए, मैक्सिमम एक घंटे के लिए आप यदि टीवी पे लगा सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। और किसी को बुलाना नहीं है, घर के किसी आदमी को बुलाना नहीं है, बिना पूछे किसी को कुछ समझाना नहीं है, केवल बैठ के आप दोनों को देखना है। और क्यों देखना है? तो आपको ये बताना है कि अपने बच्चों के लिए और अपने आपस में रिलेशंस कैसे रहें ताकि बच्चों के लिए गुड पेरेंटिंग किया जा सके। जो भी आप समझा सकते हो, जो उनके लिए कन्विंसिंग हो। तो फिर वो लोग बीच बीच में देखने आएंगे, चलते चलते बोलेंगे ऐसा थोड़ी होता है, प्रैक्टिकल नहीं है। तो आपको ये कहना है कि मेरे को भी नहीं लग रहा है और मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा सा बैठो, यदि तुमको समझ में आता हो तो मेरे को बताना, ठीक? तो एक दिन एक जन आके दस मिनट बैठेगा, फिर बोलेगा मेरे को काम है अभी और मैं करते हैं। तो किसी को बैठने के लिए नहीं बोलना है, किसी को अपने से बुलाना नहीं है, किसी को कुछ समझाना नहीं है, केवल आप दोनों लोगों को बैठ के शांति से एक घंटा या आधा घंटा देखना है। तो आप पाएंगे एक महीने के अंदर किसी टॉपिक पे कोई कुछ बोलेगा, किसी टॉपिक पे कोई कुछ बोलेगा, कोई अगेंस्ट में बोलेगा तो उसके साथ आपको वैसे ही बोलना है। एक महीने के अंदर लगभग लगभग ये पॉसिबिलिटी है कि पूरी फैमिली का उसमें इंटरेस्ट कहीं ना कहीं कनेक्ट होना शुरू हो जाएगा।
आपका एक शिविर पूरा देखना हो जाएगा और पूरी फैमिली का कनेक्ट होना हो जाएगा। उसके बाद पूरी फैमिली में से अधिक से अधिक लोग कैसे आ सकते हैं, ये धीरे धीरे अब आपका आचरण, नंबर एक आपका आचरण, तीन दिन में आपने जो कुछ भी पाया और आप लगातार वीडियोस जितना टाइम मिले आप अकेले में देख ही सकते हैं। जितना जैसे उन्होंने कहा कि आपने उसको देखा, उस पर जो अच्छा लगा नोटिस किया, जहां अपने को लगी चर्चा किया। देखो, सुनाने वाले का तो एक सीमा है, मैं तो जितना भी आपको कह पाऊंगा उसकी एक सीमा है। समझ में तो तब आता है जब आपकी तरफ से कोशिश शुरू होती है। तो यदि सही अर्थों में आपको समझना है और आपका समझने का मन बन गया है तो YouTube पे पर्याप्त मटेरियल पड़ा है, तो उतनी क्लैरिटी आपकी बन जाएगी कि आपके, आपकी भाषा और आपके भाव और आपके आचरण में इतने नोटिसेबल चेंज आने लगे कि आपकी फैमिली सहमत हो जाए, है ना। और आपकी फैमिली को बोलना, अच्छा कोई बोलेगा नहीं नहीं आठ दिन तो बिल्कुल नहीं जा सकता, बोले अच्छा कोई बात नहीं चार दिन के लिए चलो फिर आ जाना, चार दिन आप बिठा देना, आगे मैं देख लूंगा। थोड़ा बहुत तो जुगाड़ करना पड़ेगा ना। देखिए, हम लोग भी पिछले सालों में इस बात को देखे हैं, भोगे हैं कि फैमिली में से कोई एक जन चलता है, बाकी के नहीं चलने से वो एक व्यक्ति कैसे स्ट्रगल करता है। इसमें हमारी मेहनत भी, हमको आपसे और कोई तो अपेक्षा नहीं है, लेकिन आपकी फैमिली में रिजल्ट आता है तो हमको लगता है कि हमारी मेहनत सफल हो गई। तो आपकी फैमिली में रिजल्ट आना हमारे लिए हमारी भी ज़रूरत है, आपकी भी ज़रूरत है। आपकी फैमिली को देख के दस फैमिली और खिल जाएंगी, इससे बड़ी पेमेंट अपनी और क्या होगी, है ना। तो आपकी सफलता ये है, और धीरे धीरे सफलता इस बात की है कि मोहल्ले में एक एक जगह बोर्ड चिपकते जाए हैप्पी फैमिली। जब आपके घर के बाहर लोग हैप्पी फैमिली का बोर्ड लगा हुआ देखेंगे, चार लोग पूछने भी आएंगे यार ये क्या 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 मामला है, तो आप बता सकते हो यार ऐसा हो सकता है। तो सही अर्थों में सही, और इसमें कोई बजट नहीं है, जीरो बजट प्रोग्राम है। देखो आप अपने घर में खाते, यहाँ भी खा रहे हो, ठीक यही है, थोड़ी सी ऐसी जगह है। और हमारे आयोजक है ना, आपकी एज कितनी है? कमल जी की एज सिक्सटी है। सिक्सटी की एज में इनका जो उत्साह बना है, यदि देखा जाए तो ये शिविर का बेसिक इनिशिएटिव कमल मंगल जी ने लिया। ठीक है, कमल मंगल जी एक बार खड़े हो जाएं, है ना। और ऐसी जगह को चुना तो मैंने कहा देखो ज़्यादा खर्चीली जगह है, सब लोग इतना पे करेंगे नहीं करेंगे, कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, बजट का लोड आपके ऊपर आएगा। बोले मेरे ऊपर आएगा कोई दिक्कत नहीं, और हम मिलके सब देख लेंगे, ये मानेंगे हमने अपने बच्चों के लिए खर्च कर दिया, है ना। तो इतने उदार भाव के साथ नाटा जी पीछे बैठे हैं, नाटा जी एक बार खड़े हो जाएं।
नाटा जी का IT की बड़ी कंपनी है, उसमें पार्टनर थे और बहुत तीव्र इच्छा इनके भीतर कि समाज में कुछ चेंजेस आए, लार्ज स्केल पे आए, बड़े स्केल पे आए। लगभग लगभग अपना फुल टाइम इसी काम में लगाए हुए हैं, है ना। इनको यहाँ बैठने की जरूरत नहीं है इस शिविर में, ये कंटेंट इनका कई बार सुना हुआ है। तो केवल क्यों बैठते हैं कि हाँ, यदि हम किसी अभियान को लेके चल रहे हैं तो उसमें आगे के लिए स्टेप्स कैसे होंगे, उसको यदि ऑब्जर्व करेंगे तो उसके बारे में सोच पाएंगे। तो मेरे को लगता है नाटा जी, कमल मंगल जी, दशरथ भाई पीछे बैठे हैं, दशरथ भाई की धर्मपत्नी साथ में है। दशरथ भाई का परिचय कितने लोगों के पास है मेरे को नहीं। दशरथ भाई का कंपनी है डायमंड का, पाँच हजार लोग इनकी कंपनी में एम्प्लॉय काम करते हैं, है ना। तो समर्थ डायमंड के नाम से इनकी कंपनी है। इनकी फैमिली में सत्रह अठारह लोग हैं, पूरी फैमिली मिलके साथ में आगे इवॉल्व हो रही है। हमको भी देख के अच्छा लगता है। ये इस तरह से पूरा समय निकाल पाते हैं। देखो अभी हमको लगता है कि हम कैसे समय निकालें, एक बार हमारा मन बनता है, हमारी प्रायोरिटी बनती है। और अभी ये छत्तीसगढ़ होके आए हैं जहाँ प-, बारह दिन का इसका अलग से स्पेशल अध्ययन था, जो बारह बुक्स मैंने कही उसमें से एक एक बुक करके। तो इस तरह से सब लोग यहाँ, इनको यहाँ बैठ के शिविर करने की जरूरत नहीं है, उतना कंटेंट इनको क्लियर है। लेकिन ये पूरे कारवां को हम कैसे होल्ड करेंगे और कैसे आगे पुश करेंगे, है ना। हमारे वो कहाँ गए, हो जाएगा, <laughs> खड़े हो जाएं एक बार, है ना। तो आप और आपकी फैमिली के कई सारे लोग यहाँ मौजूद हैं ही, और भी हमारे ऐसे बहुत सारे पुराने मित्र हैं जो साथ में चल रहे हैं। हमारे, आ, भाई जी पोषक भाई पटेल, है ना, मारा, आ, Gujarat गवर्नमेंट में सेक्रेटरी लेवल पे आप, ठीक कह रहा हूँ, सेक्रेटरी लेवल पे काम कर रहे हैं, है ना। बेसिकली वेटनरी डॉक्टर हैं और Gujarat के गौ सेवा का जो, अ, कोई ऑर्गेनाइजेशन रहता है उसके हेड रहे हैं। तो ये सारे लोग इस शिविर को होल्ड किए हुए हैं और सबकी फैमिलीज लगभग यहाँ मौजूद हैं। तो विद फैमिली इन्वॉल्व होना, तन मन धन से अपने आप को उसमें इन्वेस्ट करना और इस खुशी के साथ इन्वेस्ट करना। हाँ, जैसे हमारे किसी मित्र ने कहा था कि ऐसे मंदिरों की तलाश है, तो ऐसे मंदिर बनाने का काम हमारा आपका ही है। हमारी फैमिली एक मंदिर क्यों ना हो जाए, घर एक मंदिर, बहुत पुरानी फिल्म है, है ना। तो मेरे को लग रहा है कि जो अपेक्षा हमारी थी उससे ज़्यादा अपेक्षा आप लोगों ने पूरी की है। आप सबको धन्यवाद।
है? आप बुला लीजिए।
थोड़े हमारे साथ में और कुछ वॉलंटियर के रूप में जिन्होंने शिविर भी किया है, अध्ययन भी किया है और पूरा समय लगा करके यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया है। हर्ष भाई आ जाओ आगे। फिर विशाल भाई, कौशिक भाई, अशफाक भाई, जिग्नेश, हाँ शैलेंद्र भाई और अर्चना, और कौन रहे? अभिजीत, विजय भाई कौन? विजय भाई, ये हैं हर्ष भाई, विशाल भाई, जिग्नेश भाई, अर्चना बहन, विजय भाई जानी, आगे शैलेंद्र भाई। तो इन सब लोगों ने पूरी एकदम मिल जाएगी। अशफाक भाई आओ ना आगे, कौशिक भाई
और कोई, और कोई हो तो आ जाओ, अपने आप आ जाओ।
आ जाओ, आ जाओ। तो इस प्रकार सब लोगों ने मिलकर के इस कारवां को आगे बढ़ाया और बहुत सुंदर तरीके से दिल कृत कृत है।
हाँ जी, खूब सबको धन्यवाद। अब एक, अब एक काम करो, अब एक काम करो, अपने अपने ग्रुप में अपने पेयर में दोनों तरफ के कुटुंब की संख्या गिन के बताओ, ताकि हमको एक आइडिया होएगा कि ऑर्गेनाइज करना होगा तो क्या करना होगा।
उसके पहले एक क्वेश्चन पूछ लूं, आप में से कितने हैं जिनके पेरेंट्स ने ये जीवन विद्या शिविर नहीं किया हुआ है? रेज your hands. जिनके पेरेंट्स ने जीवन विद्या शिविर नहीं किया है, जब ठीक है।
अधिकांश ने नहीं किया हो तो अधिकांश वैसे
और जिनके पेरेंट्स ने जीवन विद्या शिविर किया हुआ है, गुड, तो अधिकांश है, फिर तो ठीक हो ही जाएगा। लिखें आप जब तक
है ना। तो एक संख्या वर्कआउट करो कि आपकी फैमिली से कितने लोग आने की संभावना है। कम ज्यादा हो सकता है, कम ज्यादा हो सकता है, ताकि हमको एक आइडिया लगेगा यदि पूरे ग्रुप को होल्ड करना है तो क्या कैपेसिटी होगी।
एक कपल। अच्छा, अब एक था, मेरे लिए आज बहुत खुशी का दिन है क्योंकि हैं दो साल की मेहनत रंग लाई है। तो मैं सबसे पहले अर्पित अंकित को खड़ा करना चाहूंगा। कहाँ है अर्पित अंकित?
अनिकेत, उनकी मिसेस, सब परिवार से 25 लोग आए हैं मेरे। तो सोम भैया का बहुत आभार है कि घर पे खाना
साम एक बार एक बार खड़े तो हो जाएं, दिखा देख तो लें हम।
कुछ अभी बाहर चल, हाँ आइए आगे आ जाइए प्लीज, आगे आइए राघव, राघव
आइए आइए आइए,
Daksh please come, Daksh specially Daksh, एक मिनट आए। इससे प्रेरणा मेरी खुशी का क्या है,
भाभी जी भी आ जाएं।
पुष्पा, पुष्पा ना 3-4 शिविर कर लिए साथ में ना, तो पहली बार इन्होंने शिविर किया है
इधर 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 आ जाए, इधर आ जाए। बहुत बढ़िया,
और मुझे ये देख के खुशी हुई कि ये टाइम टू टाइम आ रहे थे, कोई विदा वो बन रहे, मुझे तो उम्मीद नहीं थी ये टाइम पे यहाँ पहुंचेंगे और 3 दिन रुकेंगे। जब ये पहली बार शिविर का आयोजन हुआ, मैं और भैया बैठे थे, सब जने, दशरथ भाई है, कि 7 दिन का रखें, तो हम सब ने कहा 7 दिन तो ये जनरेशन आ ही नहीं सकती। आप में से कितने एग्री, अगर ये पहले 7 दिन का अनाउंस होता तो कितने जन आ पाते आप में से? तो 3 दिन का मॉडल हमारा सही रहा। आपको अब कम लगा, अब 7 दिन क्या 10 दिन के लिए आ जाओगे। अब 3 दिन का टेलर चख लिया, अब तो 7 दिन की फिल्म देख ही लेंगे। कि 3 दिन का टेलर हमें अधूरा लग रहा है तो इसका मतलब अंदर हमारे गया है। अगर ये 3 दिन का शिविर पूरा लगता, इसके मतलब हमारा अंदर गया नहीं, ऐसा मैं मान सकता हूं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अच्छा, और मुझे क्या लगा, जो चेहरे में आपके देख रहा हूं आज, उसमें अलग खुशी दिख रही है। अच्छा, अब ये बताओ एक चीज और, कि कितनों को लगा कि आज मियाँ बीबी के रूप में, पति पत्नी के रूप में तुम दोनों कैसे कॉन्फिडेंस बढ़ा जीने का या कम हुआ?
कॉन्फिडेंस तो बढ़ा ही है जीने का।
3 दिन पहले से आज में।
हाँ, ऑफ कोर्स बेटर अंडरस्टैंडिंग, हम लोग किसी गोल के लिए जिएंगे और अभी नॉर्मल लाइफ जी रहे थे तो उसके बदले कुछ एक अचीव करने के लिए जिएंगे, मतलब कुछ समझने के साथ।
हाँ, लाइक मुझे तो ऐसा लगा, पहले दिन तो लगा कि क्या हो रहा है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। फिर सेकेंड डे लगा कि हाँ, जब कल सुबह उन्होंने बोला तो लगा हाँ बहुत सही बोल रहे हैं कि लाइक जो भी दुख है अपने जीवन में वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो वो मैंने एक बहुत बड़ी एक अच्छी चीज़ सीखी है यहाँ से।
इसका शादी के लिए फियर गया या नहीं गया अभी? ये शादी से फियर करता, मामा शादी करना कैसे करेंगे, इसकी टूट गई, इसकी टूट गई, उसके ये हो गया, उसके 1 साल पहले ही न-, नहीं चली, अब मेरी चलेगी नहीं चलेगी।
नहीं, नहीं,
शादी तो करनी नहीं है ना ना, अभी कोई शादी करने की एज है क्या?
फियर नहीं है।
तो क्या है?
नहीं, मगर बेटर अंडरस्टैंडिंग आई खुद के लिए भी, और एक क्लैरिटी ऑफ थॉट तो थोड़ा आ, आया ही है इसमें। और एक वही है कि जो रिस्पॉन्स जो है कि अपने रिएक्ट करते हैं सिचुएशन को, उसके रिस्पॉन्ड करना चाहिए बस समझ के। तो वही थॉट की क्लैरिटी आएगी तो अपने आप थोड़ा दूसरे का भी अपने वो कर सकते हैं।
आप शादी कर लेगा ना, जो लड़की से करनी वो कर लेगा ना।
हाँ।
लड़कियों में भी बनेगी एक महीना देखना है, उसके साथ बातें करे बिना तो समझेंगे कैसे। अब अपने में विश्वास हो जाएगा, जो लड़की आएगी उससे निभा लेंगे। जीवन विद्या की। <laughs> अच्छा, आज एक बड़ी मजे की बात हुई, आपको सुना के मुझे बहुत खुशी होगी। एक रत्नामणि स्टील से व्यक्ति आए थे, पांच हजार करोड़ का उनका टर्नओवर है। वो कहा मेरी जायदाद में लिखूंगा, उसमें जायदाद में बच्चों को देने की बिल लिखूंगा ना, लिखूंगा वो सात शिविर करे उसके बाद ही उसको बिल मिले, उस पर सोम जी का साइन हो, <laughs> नहीं तो वो पैसे का सदुपयोग नहीं करेगा। और ये कह रहा शादी करने के पहले दो, दो शिविर करेगी उससे शादी करूंगा, तो ब्यूरो खोलना ही पड़ेगा हमको।
ये सही है।
दक्ष, तेरा एक्सप्रेशन क्या है?
हाँ नहीं, बहुत बहुत अच्छा लगा मेरे को भी।
अब शादी के लिए कॉन्फिडेंस हो गया?
हाँ, बहुत ज़्यादा।
अभी बेशक ना हो पर आ जाएगा इतना मतलब अप, देखो ये आपकी गलती, ये यूथ बहुत लॉजिकल है।
अटूट अटूट।
अब इनका जितना लॉजिक लगा के देखते हैं उसमें कोई सार निकल नहीं रहा है। फिर जब तक कोई चीज का पर्पस समझ नहीं आए तो इतना क्यों झेला जाए, है ना। और आसपास के माहौल में सबको झेलते हुए देख रहे हैं तो यार फिर जैसे हैं वैसे ही ठीक है।
ये एग्जाम्पल देता था फॉरेन के, इसके फ्रेंड बहुत है यार, वो बिना जिंदगी जी रहे हैं और मस्त जी रहे हैं, अच्छी जी रहे हैं, तो ये बंधन क्यों?
तो यहाँ जब आ हाँ हाँ नहीं नहीं, जैसा भी जैसा भी हमको जैसा भी हमको जीना है वैसे एग्जाम्पल मिल ही जाते हैं। हमको शादी करनी है तो भी एग्जाम्पल मिल जाएंगे, नहीं करनी है तो भी मिल जाएंगे, और और भी बहुत सारे जुगाड़ करने हैं तो भी मिल जाएंगे।
जैसा जीना हो जैसा, तो बहुत बढ़िया खुशी हुई। ये जयपुर से आया इसी के लिए।
बहुत बढ़िया,
क्या कह के भेजा?
अ, जब मैं आया, मैं I came with an open mind कि चलो ट्राई करने में कोई नुकसान नहीं है, बट मैं एकदम फुल्ली कमिटेड नहीं आया था। और मैं मेरे फ्रेंड्स को भी बोला था, बट वो लोग भी चलो ठीक है कुछ होगा, हंसी मजाक में ले लिए। बट, uh, तीन दिन में काफ़ी सीखने को मिला है। अभी प्रोसेस चालू है, मतलब मैं नहीं बोलूँगा हम लोग सीख गए, हम इम्प्रूव हो गए, अभी तो वो टाइम लगेगा, अभी सब अंदर प्रोसेस हो रहा है। It will take time. और I think जब हमारा नेक्स्ट शिविर होगा जुलाई में, तब तक I think we will have more clarity और अच्छे सवाल होंगे और अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी। तो we hope to continue, और इवन हमारे फ्रेंड्स को हम थोड़ा समझाएंगे और हमारे आचरण से हम उनको लाइक दिखाएंगे कि वो कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं उनकी जो भी डेली इश्यूज हैं जो हर कोई फेस करता है आजकल।
ये मेरा ब्रदर का लड़का है, पत्नी है, इनमें कम कई चीजें नोकझोंक और लव मैरिज है। ये गुजराती है, मारवाड़ी है, बढ़िया कॉम्बिनेशन है।
और लंदन में मिले, <laughs> इंडिया में भी नहीं मिले। तो इतना इनमें प्रेम है। प्रेम में नोकझोंक को समझते, नोकझोंक होती है प्रेम में, पर नोकझोंक ना हो। अब कल रात को कुछ नोकझोंक हो रही थी, तो अब समझेंगे धीरे धीरे। पर जितना समझ में इसमें, इसमें कॉन्फिडेंस बहुत देखा, ये चीज के पड़ जाता है तो कॉन्फिडेंसली बिल्कुल करना है तो करना है। तो अब देखते हैं क्या इनकी जर्नी होती है, कैसे
चलो नोकझोंक तो सब में होती रहती है, पर जैसे 3 दिन में जो बेसिक्स हुए वो काफ़ी स्ट्रांग हुए कि जिंदा रह रहे हैं और जी रहे हैं, और जो लिटरेचर में डिफरेंस पता चला काफ़ी चीज़ों का। तो अभी जो छो-, छोटे मोटी इश्यूज होते रहते थे उसको इग्नोर करके कि हाँ ये जैसे बताया कि हाँ वो मेरे, मेरे सुख के लिए कर रही है, मेरे, मेरे को दुख पहुंचाने के लिए नहीं कर रही है, अगर ये भाव ही मन में आ गया तो छोटी मोटी चीज़ें एलिमिनेट हो जाएगी, ऐसा सोच के आगे देखते हैं। अभी जिंदा रहने के साथ जिएंगे और थोड़ा बहुत ट्राई करेंगे।
ट्राई करें।
मेरा एक्सपीरियंस ओवरऑल अच्छा रहा। मेनली तो मैंने रिस्पॉन्ड और रिएक्ट, मैं एज अ पर्सन बहुत ही रिएक्टिव हूँ, तो वो मेरे लिए मेन वो था, और एक्सेप्टेंस।
स्वीकृतियाँ, अब स्वीकृतियाँ बाकी खुलेगी किसके लिए, कैसे, है ना। और ध्वनि प्लीज कम, कैमरे में आना पड़ेगा। और अर्पित का गया बच्चे के साथ। पुष्पा को कैसा लगा?
मुझे खुशी हुई क्योंकि मेरी जा- सारी फैमिली आई है ना, बच्चे सब आए हैं तो ज्यादा खुशी हुई। <laughs>
मेरा अब ये भ्रम मिटा देंगे, मेरा सातवां शिविर है, सेम शिविर सेम नहीं रहती बात, ये रिपीट होता तो भी रिपीट नहीं रहेगा, है ना। तो ऐसा नहीं तीन दिन का रिपीट होगा तो वही बात होगी। मेरी मन स्थिति के हिसाब से मैं पकड़ूंगा, भले चीजें वही रहेगी और एग्जाम्पल चेंज होते रहेंगे, और ये वातावरण बनता है, इसमें रहने का ही मजा हो रहा है। जैसे क्रिकेट के मैदान में वो जब स्टेडियम में बैठ के देखते कितने कोरोना था तो कितने जने भीड़, करोड़ों रुपए देके गए, तो वो जो करोड़ों रुपए खर्च करा एक क्रिकेट का, कितने रुपए का टिकट खरीदा दो घंटे के लिए क्रिकेट का, चार घंटे के लिए कितने रुपए का टिकट था स्टेडियम में अभी?
ग्यारह, ग्यारह हजार,
ग्यारह हजार क्रिकेट का कितने घंटे का?
पाँच छह घंटे का।
मन स्टेबल हुआ। शौक होता तो लाख रुपए भी देते हैं।
आज तो कमल मंगल जी खुल के बैटिंग कर रहे हैं।
नहीं, सो, सो, सोम जी ने ऐसा थोड़ी मना किया पैसा खर्चा नहीं करना ऐसे।
नहीं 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 नहीं।
खर्चा नहीं करना तो नहीं, स्टेबल हुआ मन या नहीं हुआ उस क्रिया से, तो उसके ऊपर, उसके ऊपर मोह नहीं होगा, लगाव नहीं होगा, वही नहीं दिखेगा। उसके बिना, उसके बिना खाना नहीं भाएगा, ऐसा नहीं होगा।
देखिए, देखिए, मैं तो एक, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि हम अपने घरों में अपनों के बीच ही अकेले हो गए, है ना।
तो फैमिली के साथ की खुशी थी, अब अकेले नहीं रहेंगे।
तो इतनी सारी मेहनत किया, इतना पैसा कमाया, इतनी आगे बढ़े, जब खुशी मनाने के दिन आए तो हम खुशी मनाने वाले ही नहीं बचे। तो कैसे हमारी फैमिली में जो भी अच्छाइयाँ हैं उनको बनाए रखा जाए और कैसे हम इसको और बेहतर कर पाए।
दोनों हर्ष जी आप भी खड़े हो जाए।
बढ़िया,
हर्ष जी, हर्ष जी भी मेरे, अ, भाई के बेटे हैं एक तरह से, और उनकी बहू भी आई है, मेरे मतलब खास दोस्त हैं भाई जैसा ही।
अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया,
ये आर्किटेक्ट आईआईटी से करे हुए हैं, इनकी पत्नी भी और ये भी, उनका बच्चा भी आया। आपके एक्सप्रेशन कैसे हैं?
वो है, वो यहीं पर ही है, वो उसी के पीछे घूम रही है, <laughs> बच्चे के पीछे घूम रही है। <laughs> कुछ चीजें सीखने मिली है एक्चुअली। यही बात है कि हम जी, जिंदा रहने की कोशिश में ही अपना पूरा जीवन बिता देते हैं। जीने में जो डिफरेंस है वो चीज़ समझ में आई है। और जब आप मानव और प्रकृति के संबंध को समझते हैं तो जो मटेरियलिस्टिक चीज़ों के प्रति मोह है वो कम हो जाता है, which makes a lot life a lot easier.
होगा होगा, आठ दिन और साथ रहेंगे तो बेहतर होगा।
अब मैं हमारे मानस भैया, पीयूष, अशफाक सबको भी धन्यवाद देना चाहता हूँ, cameraman specially, thank you, thank you, thank you.
हाँ जी, सभा खत्म नहीं हुई है, चलो ऐसा करते हैं अभी को यहीं पूरा करते हैं और साढ़े आठ बजे मिलेंगे।
साढ़े आठ भैया के साथ मिलेंगे यहाँ।
साढ़े आठ बजे यहीं मिलेंगे। Thank you, thank you, thank you, नमस्कार।